हेलो एविर्वन मैं आज आपसे ट्रेक इवेंट्स के बारे में आपसे बात करने जा रहा हूं बताने जा रहा हूं कि ट्रेक इवेंट्स कौन-कौन से होते हैं आज मैं ट्रेक इवेंट्स में तीन इवेंट्स करेंगे जो के पहला है स्प्रिंट दूसरा है middle distance तीसरा है long distance friends इसमें दो points और है जो obstacle races and relay races यह मैं next वीडियो में आप से बात करूँगा तो friends sprint race की अगर हम बात करें sprint race की तो friends इसमें 100 meters 200 meter and 400 meter यह sprint race कहलाता है friends अगर middle race की हम बात करें तो इसमें 800 meter 800 meter जिसे कहते हैं और 1500 meter यह आपका middle race हो गया friends अगर long distance की बात करें long distance long race की बात करें तो इसमें 3000 meter 3000 meter जो कि वी मेंस के लिए है ना mostly होता है अगर हम 5000 meter की अगर बात करें या 5 km आप कह सकते हैं जो मेंस के लिए होता है और उसके बाद 10,000, 10,000 meter मतलब 10 km के अगर हम बात करें तो यह भी मेंस के लिए होता है ठीक है friends और 10,000 से उपर अगर हम जाएंगे तो marathon race आपका आ जाता है marathon marathon उसके बाद 20 km walk वाक हो गया उसके बाद 50 km walk होता है फिर 50 km cross country cross country race हो गया friends तो यह आज मैंने आप से तीन races के बारे हमने बात किया है sprint middle race और long race मतलब long distance race आपको वीडियो कैसा लगा comment section में ज़रूर बताएं और please subscribe मेरे channel कर दें आप और share भी